This is Rohit welcomes you in the real concept. आज हम लोग एक नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं जो triangle की construction से रिलेटेड है। अभी तक हम लोग triangle के दो तरह टू मेथड construction की सीख चुके हैं। पहला है साइड साइड साइड, दूसरा था side angle side S A S. अब हम अगला जो टॉपिक है, अगला जो मेथड है वो है A S A, angle side angle. तो आज हम सीखेंगे कि Angle-Side-Angle के द्वारा हम किसी त्रिभुज के construction को कैसे करते हैं। तो ध्यान दीजिए, जैसे हम पहला क्वेश्चन का एग्जांपल लेते हैं, उसी क्वेश्चन के एग्जांपल के द्वारा हम इसे सॉल्व करेंगे। मान लीजिए हमारा एक triangle है, जैसे कि triangle पी क्यू आर हमें ड्रॉ करना है, पी क्यू आर हमें ड्रॉ करना है, जहाँ पर क्यू आर जो है, जहाँ पर क्यू आर का लेंथ दिया हुआ है सिक्स सेंटीमीटर और एंगल क्यू है, एंगल क्यू जो है वो दिया है thirty centimetre, thirty degree. Angle Q कितना है, thirty degree and angle R जो है वो सिक्सटी डिग्री दिया हुआ है। अब हमें इसी मेजरमेंट का यूज़ करके क्या करना है, एक triangle ड्रॉ करना है। तो हम पहले क्या करेंगे, चूँकि साइड तो इसमें एक ही है तो हम साइड को पहले एक बेस के आधार पर ले लेते हैं। चूँकि साइड तो एक ही है तो हम उसी साइड को पहले ले लेते हैं मेजरमेंट में। पहले साइड को कितना दिया, पी क्यू दिया है सिक्स सेंटीमीटर, तो पी क्यू को हम पहले ले लेते हैं सिक्स सेंटीमीटर मेजर करके। क्योंकि मेजर करना है तो, तो हमको आपको बताया गया है कि how to measure a line, how to draw a line. तो ज़ीरो से स्टार्ट करेंगे और सिक्स तक जाएंगे। सिक्स तक पहुंच गए हैं और ये जो पॉइंट है वो सिक्स और ये ज़ीरो पर था। तो यहाँ पे कोई जो है क्यू आर, चूँकि ये लाइन क्यू आर है तो हम यहाँ पे क्यू आर डाल दिए और ये इसका लेंथ की टोटल कितना है सिक्स सेंटीमीटर है ना, हो चुका है। अब हमें क्या करना है, एंगल क्यू पर, एंगल क्यू पर कितना डिग्री एंगल ड्रॉ करना है, थर्टी डिग्री। एंगल क्यू पर कितना डिग्री चाहिए हमको, थर्टी डिग्री। अब हम क्या करेंगे, इस पर चाप डालेंगे, उसी चाप से क्या करेंगे हम फिर पहले सिक्सटी डिग्री का एंगल ड्रॉ करते हैं। सिक्सटी डिग्री को हम क्या करेंगे, आधा कर देंगे तो हमारा कितना डिग्री एंगल बन जाएगा, थर्टी डिग्री का। इसको बाईस थर्टी सिक्सटी डिग्री को बाइसेक्ट करेंगे, कितना डिग्री एंगल बनेगा, थर्टी डिग्री का। इसको बाइसेक्ट कर दिए, अब बन गया हमारा थर्टी डिग्री एंगल। तो थर्टी डिग्री का एंगल यहाँ बना और पॉइंट आर पर कितना डिग्री एंगल बनाना है, पॉइंट आर पर बनाना है साठ डिग्री का एंगल। तो पहला चाप डालें, अब उसी चाप से क्या करना है, पहला चाप जो डालेंगे वो सिक्सटी डिग्री का एंगल बनता है, ये तो आप लोग को पता है। तो हमारा क्या हुआ, सिक्सटी और थर्टी डिग्री दोनों का एंगल बन चुका है। अब हम क्या करते हैं, दोनों को मैच कर लेते, दोनों को मिला लेते हैं, तो क्या बन जाएगा, देखते हैं आप दोनों को मिला करके।
एक हो गया। और अब ये 30 डिग्री वाले एंगल को आप मैच करना है। बस हो गया हमारा एंगल, ये 30 डिग्री का एंगल बन चुका है और ये 60 डिग्री का एंगल। और यहाँ जो पॉइंट, ये जो पॉइंट बना है, यहाँ जो दोनों लाइन आकर मिला है, इसको क्या, ये कौन सा पॉइंट है, ये वो पी हो गया। तो एंगल आई मीन तो triangle पी क्यू आर हमारा रेडी है, जहाँ पर पी पॉइंट है, क्यू और आर, जहाँ पर एंगल क्यू 30 डिग्री है, एंगल आर 60 डिग्री, और जो साइड है गिवन, इसके दोनों का जो साइड है, दोनों के बीच का जो साइड है क्यू आर, वो साठ सिक्स सेंटीमीटर है। तो ध्यान दें ये दोनों एंगल का जो बीच का ही साइड होना चाहिए, दोनों साइड जो होगा, ये साइड जो होगा वो दोनों के, दोनों एंगल के बीच वाला ही होना चाहिए, otherwise the to draw the to draw the triangle is impossible. So यहाँ पर ध्यान देने बा-, देने वाली बात है कि हमें दोनों ही एंगल्स के बीच का ही जो साइड है वही होना चाहिए। Thanks for watching the video. If you love this video then like, share with your friends and subscribe to the channel. Thank you.